एक बार ये लोग पढ़ाई पूरा कर लेते हैं। पढ़ाई के मामले में देखा गया है कि ऐसे लोग डॉक्टर बनते हैं, इंजीनियर बनते हैं, अधिवक्ता बनते हैं, जज भी बनते हैं और ये राजनीति के क्षेत्र में भी बड़ी सफलता प्राप्त करते हैं। क्योंकि धनु राशि के लोग जीवन में कुछ न कुछ करते रहने का इनका एक उद्देश्य होता है। कुछ नई खोज, नई तरह का कार्य करना, नया तरह से अपने को समाज में स्थापित करना, तो ये इस अपने उधेड़ बुन में लगे भी रहते हैं और इनको धीरे धीरे सफलता भी प्राप्त होती है। ऐसे लोग पढ़ने लिखने में बड़े अच्छे होते हैं, अव्वल नंबर लाते हैं और अपना मनपसंद नौकरी भी प्राप्त करते हैं। अब अगर धनु राशि के लोग व्यापार करते हैं तो ये व्यापार में बहुत मेहनत भी करते हैं और मेहनत के साथ साथ ये हमेशा नई चीज़ों की खोज, नया चीज़ मार्केट में कौन सा लाना है जिससे अधिक धन में वृद्धि हो, व्यापार खूब चले, तो ये हमेशा कोई ना कोई नई तकनीकी की खोज में लगे रहते हैं। इसमें इनको सफलता भी मिलती है। इसलिए धनु राशि के जो लोग होते हैं ये व्यापार बिजनेस के मामले में अधिक सफल होते हैं, क्योंकि इनको परिश्रम से कमाया हुआ धन इनके पास टिकता भी है और ये अपने उस धन को बड़े धन में बदलना इनको आता है। वैसे तो ये ऐसे लोग अच्छे सलाहकार भी होते हैं, दूसरों की सहायता भी करते हैं, लेकिन अपने मामले में ये आलस कम ही करते हैं। धनु राशि वाले थोड़े जिद्दी स्वभाव के भी होते हैं, लेकिन यह है कि जो ये काम अपने मन में ठान लेंगे, ये करना है तो ये करते हैं और उसमें इनको सफलता भी खूब मिलती है। आप देखोगे कि इनके बच्चे विशेषकर अगर ये खुद डॉक्टर नहीं बन पाए, खुद वकील नहीं बन पाए, तो ये अपने बच्चों को ज़रूर मेडिकल लाइन में सफल कराते हैं, इंजीनियर बनाते हैं। कोई ना कोई बड़ा पद अपने बच्चों के लिए ये ज़रूर प्रयास करवाते हैं और इनके बच्चे पढ़ने लिखने में सफल हो जाते हैं और वो पद ज़रूर प्राप्त करते हैं। अब आप देखोगे कि धनु राशि के लोगों की जो शादी है थोड़ी लेट होती है, क्योंकि जब तक ये अपने पैरों पे खड़े नहीं हो जाते हैं, अपने उद्देश्य में सफल नहीं हो जाते हैं, तब तक ये शादी के मामले में जल्दबाजी नहीं करते हैं। इनकी शादी 25 से लेकर 30 वर्ष के बीच भीतर हो जाती है। इनकी धर्मपत्नी बहुत ही अच्छी, सुंदर, रूपवान और बुद्धिमान होती है।
आप देखोगे कि इनके शादी के कुछ ही वर्षों के अंदर इनको संतान सुख प्राप्त होता है। धनु राशि के लोगों को पुत्र अवश्य होता है, वैसे इनको कन्या भी अवश्य होती है। धनु राशि के लोग अपने बच्चों से विशेष प्रेम करते हैं। अपने बच्चों के दुख सुख में हर तरह का ये पढ़ाई लिखाई में कोई कमी नहीं लाने देना चाहते हैं। इसके लिए ये अपने काफ़ी कुछ फिजूल खर्च कम करते हैं। अब ये देखा गया है कि जो धनु राशि के लोगों के जो बच्चे हैं, ये बहुत ही सुंदर, होनहार और पढ़ने में बहुत तेज होते हैं। वैसे होते ये भी जिद्दी किस्म के इनके बच्चे हैं, लेकिन दिखने में बड़े सुंदर, आकर्षक और पढ़ाई लिखाई में तेज होते हैं। इनके बच्चे सेना में भी सफल होते हैं, पुलिस डिपार्टमेंट भी सफल होते हैं, या देश की रक्षा विभाग का कोई भी पद है तो इनके बच्चे उसमें बहुत अच्छी जगह से पद प्राप्त करते हैं।